नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews, मैं हूं प्राची सिंह आपके साथ। बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में महागठबंधन का साथ छोड़ nitish kumar बीजेपी का एनडीए का दामन थामते हैं और थामने के साथ ही एक्शन में दिखते हैं, राजद पर हमला बोलते हैं। ये आगामी लोकसभा चुनाव का चुनाव के पहले ये पहला हमला है कि जितने भी tejashwi yadav, पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav के कोटे से जितने भी मंत्री थे, राजद कोटे से छह मंत्रियों की फाइल खोलने का आदेश दिया है। वहीं धन उगाही के मामले में tejashwi yadav समेत तीन और मंत्रियों का फाइल खुल चुका है। जी हां, जिस तरीके से बिहार के डिप्टी सीएम tejashwi yadav, Ramanand Yadav और ललित यादव की फाइलें खुल चुकी है। आगामी लोकसभा चुनाव के पहले राज्य के मुख्यमंत्री nitish kumar ने राजद के मंत्रियों की ओर से धन उगाही के मामले पर जांच का आदेश दे दिया है। लोकसभा चुनाव के पहले यह nitish kumar का राजद पर पहला हमला है। मिली जानकारी के अनुसार धन उगाही की मिली शिकायतों पर राज्य सरकार ने छह विभागों पर जांच का पहरा बैठा दिया है। cm nitish kumar ने जिन विभागों पर जांच के आदेश दिए हैं उनमें tejashwi yadav के पथ निर्माण, ग्रामीण कार्य, स्वास्थ्य और नगर विकास विभाग है। इसके अलावा मंत्री रहे Ramanand Yadav का खान भूतत्व विभाग, मंत्री रहे ललित यादव के लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग शामिल हैं। दरअसल दूसरी बार राजद के साथ मिलकर महागठबंधन की सरकार में शामिल होने के बाद nitish kumar भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति पर सवाल उठाने लगे थे। nitish kumar की राजनीति का यूएसपी भ्रष्टाचार और अपराध मुक्त बिहार था। तब nitish kumar को सुशासन बाबू के नाम से पहचान मिली थी। यही वजह थी कि विधानसभा में विश्वास मत प्रस्ताव पर वाद विवाद के दौरान ही RJD के मंत्रियों पर कमाई में लिप्त होने का आरोप के साथ संचिकाओं की जांच की घोषणा भी की थी। जिस तरीके से nitish kumar विश्वास मत हासिल किए, उसी दिन से उसी दिन कहा कि अन्य मंत्रियों की भी फाइल खुलेगी। भ्रष्टाचार उन्हें सुशासन बाबू के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब जिस तरीके से बिहार में अपराध का दर और धन को लुप्त करने में जिस तरीके से मंत्री लगे हुए थे, लेकिन उनकी फाइलें nitish kumar ने खुलवा दी है और तेजस्वी समेत अन्य मंत्रियों की भी फाइल खुल चुकी है और अब एक एक की जांच पड़ताल की जाएगी और सजा दी जाएगी, ऐसा nitish kumar का आदेश है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे deswanews। धन्यवाद।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।